हेलो गाइज आसान है ना डोट कोम पर मैं प्रवीन कुमार रोहिला लेक्चरर्स इन मैथेमेटिक्स आपका स्वागत करता हूँ आसान है ना डोट कोम पर हम वैदिक मैथेमेटिक्स से रिलेटिड आपके लिए एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं जिसके अंतरगत हम आपको किस तरह से मैथेमेटिक्स को इंटरस्टिंग बनाया जाता है इस तरह की हम कैलकुलेशन को सीखेंगे वैदिक मैथेमेटिक्स हमारा नेकिवल समय बचाता है बलकि हमारे लिए कैलकुलेशन को भी बड़ी ही स्टीक, रोचक, ढंक से हमारे सामने प्रस्तूत करता है मैं आसा करता हूँ कि इस तरह की कैलकुलेशन को अपने आप जीवन में बहुत ही यूजफुल पाएंगे आज जो हम कैलकुलेशन करने जा रहे हैं वो कैलकुलेशन हमारी है multiply up to 20 by 20 numbers it means हम ऐसी कैलकुलेशन करने जा रहे हैं जो दो डिजट की कैलकुलेशन है दोनों डिजट वाले नंबर हमारे पास 20 से कम है इस तरह की कैलकुलेशन को करने में हम किस तरह से वैदिक मैथेमेटिक्स का सहरा ले सकते हैं हमारी किस तरह से calculation streak हो सकती है रोचक बन सकती है उसके लिए हम पहले आपको कुछ steps बताने जा रहे हैं जो सबसे पहले हमारा steps है add first number to unit digits of the second number जो हमारे पास first number दिया हुआ है उस first number के अंदर दूसरे number की unit digit को add कर देना है जो second step है हमारा उसके अंदर add zero to the right of the sum of 10 जो हमने first step पे आपको एक जो sum मिला था उस sum के ठीक right में आपको zero को add कर देना है third step के अंतरगत multiply unit digits of both the number जो इन नमबरों की multiplication हम करने जा रहे हैं उन दोनों number की multiplication unit digits की हमें कर देनी है और fourth step में जो आपको second step और third step में जो दोनों number पाए हैं उन दोनों number को add कर देना है इस तरह से हम हम अपनी calculation को पूरा कर सकते हैं इन steps को मैं एक example के द्वारा आपके सामने लेकर आ रहा हूं example है 19 को 17 से multiply करना है तो हमारा first step 19 में 7 को add कर देना है या 17 को 9 में add कर देना है तो इन दोनों cases में मेरे पास जो sum आएगा वो 26 आएगा second step के अंतरगत जो मैंने first step में मेरा जो sum आया है 26 उसके ठीक right में 0 को add कर देना है third step के अंतरगत मेरे को multiply करना है दोनों given numbers को की unit digits को यहाँ पर unit digits दोनों में एक में 9 और एक में 7 है तो दोनों unit digits को मैंने multiply कर दिया 9 into 7 that is 63 और fourth step के अंतरगत मेरे को जो second step में जो number मिला था 260 and 63 दोनों को add कर देना है तो जो number आया मेरे पास वो number आया 323 तो hence 19 और 17 की जो multiply है वो आएगी 323 इस तरह की calculation को आप बड़े ही आसान तरीके से करके देख सकते हैं और आप पाएंगे कि इस तरह की calculation हर example के लिए बड़ी ही streak रूप से पूरी होती है thank you and have a nice day